अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। हम जो सब्जेक्ट डिस्कस करें that is Introduction to Literary Studies, lecture number 11 है हमारा। प्रीवियसली हम लोगों ने बात कर ली defining literature, major genres in literature की। हमने प्रोज को भी डिस्कस कर लिया, पोइट्री को भी डिस्कस कर लिया हुआ है। फिर उसके बाद हम लोगों ने जो major genres of poetry, narrative and lyric poetry, उसके अलावा एपिक और सोनेट, मतलब सो ऑन टॉपिक्स हम कवर कर चुके हुए हैं। हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है लेक्सिकल थीमेटिक डायमेंशन, जिसमें अब तक हम डिस्कस कर चुके हैं looking at words, simile and metaphor, conceit, personification, symbols. आज के लेक्चर के अंदर हम बात करने जा रहे हैं इमेज एंड Imagery के बारे में। फर्दर मोर हम बात करेंगे कि, अ, Types of Imagery कौन कौन सी हैं। क्लियर? तो अब टाइम को वेस्ट किए बगैर जो हमारा आज का लेक्चर हम करते हैं शुरू। पहले हम बात करते हैं कि इमेज क्या होता है। बेसिकली mental representation या visual depiction of something जो हम हमारी senses के थ्रू परसीव्ड कर सकते हैं उसको इमेज कहते हैं। ठीक है, mental representation और visual depiction of something that can be perceived by senses, जिनको senses के थ्रू परसीव्ड किया जाए, यानी जो mental representation होती है या visual depiction होती है किसी चीज़ की, उसको हम इमेज कहते हैं। और senses क्या होता है? देखना, सूंघना, छूना और टच करना और सुनना, ये सब senses होते हैं। तो in simple words visual representation of something is known as image. इसमें senses इंक्लूड होती हैं हमारी फाइव की five senses, sight, sound, taste, touch और स्मेल। ये या तो लिटरल या figurative भी हो सकती है, जिसको हम लोग वेरियस फॉर्म्स ऑफ communication के थ्रू कन्वे कर सकते हैं। जैसे language हो गया, art हो गया, music हो गया, इन सब के थ्रू हम लोग इमेज को कन्वे कर सकते हैं। क्लियर? अब स्क्रीन पे देखिए जी, an image is a mental representation और visual, visual जिसको हम आंखों से देख सकें, depiction of something that can be perceived by senses such as sight, sound, taste, touch और smell. It can be either literal or figurative and can be conveyed through various forms of communication such as language, art और music. यानी इमेज वो चीज़ होती है जिसमें हम senses को यूज़ करते हुए, senses को इन्वॉल्व करते हुए कोई भी किसी भी चीज़ की visual depiction कर सकें या mental representation कर सकें। वाइल जो imagery होती है, imagery बेसिकली एक ऐसी literary device है जिसके अंदर हमारे पास vivid and descriptive language use की जाती है ताकि उस language को यूज़ करते हुए mental images को क्रिएट किया जाए और sensory impressions को क्रिएट किया जाए। यानी ऐसी language यूज़ करना कि उस language के थ्रू जब रीडर रीडिंग करे तो उसके माइंड के अंदर mental images क्रिएट हो जाएं, sensory impressions क्रिएट हो जाएं। ये जो रीडर के senses होती हैं, उनके जो emotions होती हैं, उनके जो imaginations होती हैं, उनको अपील करती है। ये एक mood क्रिएट करने में, atmosphere क्रिएट करने में हेल्प आउट करती है।
एक आइडिया कन्वे करने में हेल्प आउट करती है और ये मूड, atmosphere या आइडिया को बहुत ही vivid यानी कि क्लियर कट वे में और memorable वे में कन्वे करती है। मैंने imagery के ऊपर ऑलरेडी एक डिटेल लेक्चर भी बनाया हुआ है, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, आपने वो लाजमी सुनना है, ठीक है। तो एनी हाउ imagery क्या होता है बेसिकली कि चीज़ों को यूज़ करते हुए, डिस्क्रिप्शंस को यूज़ करते हुए, descriptive language को यूज़ करते हुए जो mental images, जो sensory images, जो sensory impressions create किए जाते हैं रीडर के माइंड के अंदर, वो imagery होता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल लिखी हुई है, the aroma of freshly baked bread wafted through the air filling the room with warmth and comfort. अब यहाँ पे descriptive language use की गई है, यानी कि एक एक लाइन को खोल के बताया गया हुआ, एक एक पॉइंट को खोल के बताया गया हुआ। और जब हम इसको पढ़ रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पे sense of smell create हो रही है, हम लोग को खुशबू वाली सेंस क्रिएट हो रही है यहाँ पे, साथ में हम लोग को माइंड के अंदर एक पूरा सीन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। हमारे माइंड के अंदर जो पिक्चर क्रिएट हो रही है वो यहाँ पे imagery कहला रही है। ये imagery की एग्जाम्पल है। इसकी कुछ Types हैं जिसमें हमारे पास visual imagery, auditory imagery, olfactory imagery, gustatory imagery और tactile imagery include हैं। Visual imagery basically कहते हैं कि वो imagery जिसमें देखने वाली सेंस हमारे पास सामने आए, यानी कि एक ऐसी imagery जिसके अंदर हम language को यूज़ करें descriptive, descriptive मतलब एक चीज़ खोल खोल के बयान करना। Descriptive language use की जाती है, उस descriptive language को यूज़ करते हुए रीडर के माइंड के अंदर mental pictures create होती हैं, तस्वीरें, सीन्स क्रिएट होते हैं, ठीक है। वो visual imagery होती है, यानी कि ऐसा लग रहा था उसके वो चीज़ों को देख रहा है, उसको ऐसा फील हो रहा होता है, उसको ऐसी सेंस क्रिएट हो रही होती है mental pictures में। जैसे कि the sun set behind the mountains casting a golden glow over the valley. अब हमारे पास यहाँ पे एक पूरी की पूरी पिक्चर क्रिएट हो रही है माइंड में, पूरी सीनरी क्रिएट हो रही है कि सूरज जो है वो सेट हो रहा है पहाड़ों के पीछे और साथ साथ क्या है जो valley है वहाँ पे golden glow casting हो रही है, ठीक है, एक सुनहरी सी वहाँ पे रोशनी बन रही है। ये visual imagery है। Auditory imagery क्या है? ये ऐसी imagery यानी कि sense of sound create होना कि आप लोग को फील हो रहा है कि आप सुन रहे हैं। The waves crashed against the shore, their sound echoing through the empty beach. अब आप फील कर रहे होंगे यहाँ पे कि waves crashed हो रही हैं और उसके बाद क्या है कि उसकी आवाज़ें निकल रही हैं और वो आवाज़ें जो एम्प्टी बीच के अंदर, खाली बीच के अंदर जो है वो लाइक इकोइंग sound create कर रही है, शोर क्रिएट कर रही है। ये आपको नॉइज़, ये sound आपको फील हो रहा होगा, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये auditory imagery होती है। Olfactory imagery, olfactory imagery basically आपके sense of smell को कहते हैं। ऐसी imagery जिससे sense of smell create हो रही हो, sense of pictures, ऐसी पिक्चर्स क्रिएट हो जो कि स्मेल्स लेके आती हैं माइंड में, ठीक है। ये सारी imagery create ही माइंड के अंदर होती है। जैसे कि the aroma Of freshly brewed coffee filled the room, making my mouth water. अब अब कॉफ़ी की स्मेल आपके माइंड में आने लग पड़ेगी, आपको माइंड के अंदर जो कॉफ़ी की स्मेल होती है, जो उसका अरोमा होता है, वो पिक्चर क्रिएट होने लग पड़ेगी, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, ये ऑल्फैक्टरी Imagery, Imagery होती है। फिर है जी गस्टेटरी Imagery. ये बेसिकली आपके टेस्ट से रेलेवेंट है कि Imagery ऑफ टेस्ट आना, कि आप बिरयानी खा रहे हैं, बिरयानी पकी हुई है, ठीक है। अभी बिरयानी क्या है, आपके माइंड में बिरयानी का टेस्ट आ गया, ठीक है, ये जो माइंड में आ गया ना, ये बेसिकली गस्टेटरी Imagery होगी। The chocolate melted in my mouth leaving a rich sweet flavour on my tongue. अब वहाँ पे जो चॉकलेट है उसका मेल्ट होना, उसका फ्लेवर छोड़ देना माइंड के अंदर, टंग के अंदर, ये क्या है, गस्टेटरी Imagery क्रिएट कर रहा है। फिर tactile Imagery, tactile Imagery basically हम कहते हैं सेंस ऑफ टच को, ठीक है, कि इस तरह की Imagery यूज़ करते हुए क्या होता है कि जो पोइट है या राइटर है जो भी है, वो अपनी ऐसी descriptive language यूज़ कर रहा होता है जिसके अंदर आपके माइंड के अंदर सेंस ऑफ टच या mental pictures ऑफ टच जो है वो क्रिएट हो जाती होती हैं। जैसा कि द सैंड वाज हॉट, मतलब अब आपको फील हो रहा है कि सैंड हॉट थी and gritty under my feet and the sun burn my skin, आपको सारा कुछ फील हो रहा होगा, ठीक है, कि सूरज बहुत गर्म है, तपिश पड़ रही है, पाँव जल रहे हैं, चेहरा जलने लग पड़ा है। तो ये क्या है, सेंस ऑफ टच क्रिएट हो रहा होता है इस तरह की Imagery के अंदर। तो ये था image, Imagery and Types of Imagery, जिसको मैंने यहाँ पर डिस्कस किया। एंड इन एडिशन मैं आपको बता दूं कि मैंने what is Imagery in detail में ऑलरेडी कवर किया हुआ है, यहाँ पे मैंने आपको ओवरव्यू दिया है, आप वो डिटेल लेक्चर सुन लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वो लाजमी सुनिएगा ताकि आपको जो Imagery है उसके ऊपर ग्रिप हो जाए, क्योंकि ये most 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 important topic है throughout Literary Studies, throughout Literature, throughout in the figure of speech, हर एक चीज़ के अंदर जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Imagery का। तो thank you for watching this video. Video पसंद है वीडियो को लाइक भी करेगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआ में खास याद रखिएगा। Stay tune with us, take care.